Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ फटाफट से बनने वाली paneer ki sabji. इससे बनने में 10 मिनट भी नहीं लगते और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है। तो आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर हमने लिए हैं टमाटर, चार टमाटर लिए हैं, हमने लिए हैं तीन Shimla mirch. इसे हमने लंबाई में काट लिया है। Shimla mirch को हमने इस तरीके से काटा है और टमाटर को हमने बीच में से कट करके फिर लंबाई में कट कर लिया है। यदि आप अनियन खाते हैं तो अनियन को भी आप स्लाइसेस में कट कर लेना। तो यहाँ पर हमने लिया है 200 ग्राम पनीर, इसे भी हम कट कर लेते हैं। वैसे पनीर को आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं, बट इसमें बहुत ज़्यादा बड़े पीसेस की ज़रूरत नहीं होती है। तो यहाँ पर हम इसे इतने बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। ये इस तरीके से पूरा पनीर तैयार कर लेते हैं। पनीर कट कर लिया है। कढ़ाई में आपको लेना है दो चम्मच ऑयल। ज़्यादा ऑयल की इसमें ज़रूरत नहीं है, थोड़ा एक्स्ट्रा हो गया था, मैंने वो हटा दिया है। इसमें आपको डालना है आधा चम्मच Jeera और एक दालचीनी की स्टिक। ज़्यादा दालचीनी नहीं लेनी है, स्ट्रॉन्ग फ्लेवर हो जाता है। दो लौंग इसमें डाल दी है। अब आप लो फ्लेम पर इन चीज़ों को हल्का सा भून लेना। और यदि आप अनियन खाते हैं तो फिर अनियन को अभी इसमें डाल के उसको भून लेना। तो यहाँ पर ये चीज़ें भुनकर तैयार हो गई हैं। Shimla mirch इसमें डाल देते हैं। फ्लेम को रखना मीडियम और दो से तीन मिनट तक आप मीडियम फ्लेम पर इसको भून लेना। इससे इसका मॉइस्चर थोड़ा सा ड्राई हो जाता है। तो यहाँ पर Shimla mirch हो गई है, इसमें डाल देते हैं हम ये टमाटर। Shimla mirch और टमाटर अच्छे से और जल्दी हो जाए उसके लिए हम इसमें डाल देंगे नमक। तो सब्जी के हिसाब से हमने इसमें नमक डाल दिया है। मिला लेते हैं इसे। अब यहाँ पर हम इसे ढककर पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। सब्जियों को आपको ज़्यादा पकाना या गलाने की ज़रूरत नहीं है, सब्ज़ी दिखनी चाहिए। अब यहाँ पर ढककर इसको पाँच से सात मिनट में आप चेक करेंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगी। Shimla mirch और टमाटर को आपको ओवर कुक नहीं करना है, 80% तक आपको कुक करना है। Shimla mirch और टमाटर का जो मॉइस्चर, उसका जो पानी रहता है ना, वो हमने अच्छे से ड्राई कर दिया है। सब्जियां इसी तरीके से इस सब्जी में दिखनी चाहिए। तो यहाँ पर ये हो गई है। फ्लेम को आप लो कर देना। और यहाँ पर हमने ली है घर की फ्रेश मलाई। आधा कप हमने फ्रेश मलाई ली है। इसे आपको इसमें डाल देना है और आपको इसे डालने के बाद में लगातार चलाना है। डालते वक्त फ्लेम को लो कर देना और जैसे मलाई आप इसमें पूरी डाल दें फिर फ्लेम को आप मीडियम कर देना और इस तरीके से इसको आप लगातार चलाते जाना। और आपको इसे तब तक चलाना है जब तक कि इसमें अच्छे से बबल्स नहीं बनने लग जाते हैं। फ्लेम को आप चाहें तो मीडियम टू हाई भी कर सकते हैं। तो इसमें बबल्स बनने लगे हैं, फ्लेम को आप लो कर देना। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखा नहीं होता है, कलर अच्छा आता है। आधा चम्मच Haldi Powder, थोड़ी सी Kasuri methi इसमें जाएगी। आपके पास में है तो आधा चम्मच kitchen king masala और एक चम्मच चीनी आप इसमें डाल देना। सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर देना।
यहाँ पर हमने घर की फ्रेश मलाई यूज़ की है। आप चाहें तो क्रीम यूज़ कर सकते हैं, बट मलाई लाइट रहती है, टेस्ट वही आएगा और अवेलेबल भी होती है, क्रीम आपको बाहर से लानी होती है, तो आप इसमें मलाई डालना। दो मिनट में ही आप देखेंगे इस तरीके से इसका कलर और इसका टेक्सचर आ जाएगा। अब इसमें हम पनीर डाल देते हैं। तो यहाँ पर पनीर इसमें डाल दिया, हल्का सा इसको भी आप मिक्स करें ना, और मिक्स करने के बाद में आप इसको दो मिनट के लिए ढककर पकाना, बस सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। कई बार क्या होता है कि आपने बनाया इसको और आपको बाद में ज़्यादा ड्राई लगती है, तो आप इसमें हल्का सा दूध ऐड कर सकते हैं। अब इसको रख देते हैं, दो मिनट बाद ही आप देखेंगे इस तरीके से यहाँ पर ये सरफेस पर आपको ऑयल दिखने लगेगा ना, सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। गैस को बंद कर दिया है, आधा चम्मच Garam masala डाल दिया है। आप चाहें तो हरा धनिया इसमें डाल सकते हैं। मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छे से। इसमें हमने एक चम्मच चीनी डाली है। आप चीनी से ये मत सोचना कि क्या मीठी मीठी सब्ज़ी बनेगी जो होटल और रेस्टोरेंट में मिलती है ना, बहुत माइनर सा माइल्ड टेस्ट आता है ना शुगर का, वैसा आता है, बट बहुत टेस्टी वही टेस्ट आता है। तो यहाँ पर इससे ज़्यादा जल्दी आपको paneer ki sabji कहाँ मिलेगी। आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करना, आप हमेशा यही बनाओगे। कलर देख सकते हो, टेक्सचर देख सकते हो, बहुत ही टेस्टी बनी है। पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना, कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.